Welcome back once again friend हमारे इस प्यारे से प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है Trishant Academy. और दोस्तों, रोहिणी इंस्टीट्यूट के बिहाफ पे मैं आपके सामने आज लेके आया हूँ ITI electrician ट्रेड का सेकंड पार्ट। जी हाँ, जैसा कि आपको पता है कि हमने सेमेस्टर फर्स्ट का पार्ट शुरू कर दिया है, तो उसमें सबसे पहले मैंने आपको सेफ्टी रूल्स के बारे में बता दिया था जो कि पार्ट नंबर फर्स्ट में आया था। इस पार्ट नंबर सेकेंड में आपके लिए मैं लेके आया हूँ Safety sign. जी हाँ, Trishant Academy के प्लेटफॉर्म पे बाय द मिश्रा सर मैं आपके सामने लेके आया हूँ Safety sign, जिसमें हम तमाम प्रकार के Safety signs के बारे में पढ़ेंगे जो कि आप प्रीवियसली कई बार पढ़ चुके हो, लेकिन इस इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के कंसर्निंग में क्या-क्या है वो देखेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। देखिए, आप तो ये जानते हैं ना कि Safety sign और SYMBOLS मतलब हालांकि होता क्या है ये हम बचपन से देखते हैं कि अगर हम रोड क्रॉस कर रहे होते हैं या हम कहीं पे ड्राइव कर रहे होते हैं तो क-, तमाम प्रकार के SYMBOLS बने होते हैं, तमाम प्रकार के SIGNS होते हैं। तो ये होते क्या है उसके बारे में आज देखिए पढ़ते हैं। अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं तो दोस्तों, what is the safety sign and symbol? The use of symbol and graphical images is a simple safety system used to convey safety messages at the glance. मतलब ये कुछ SYMBOLS होते हैं जो आपको इमेज के फॉर्म में दिखाया जाता है रोड के पास या कुछ जगहों पर जहां पे आपको एक SAFETY का मैसेज, मैसेज दिया जाता है, एक सूचना दी जाती है कि हाँ अपने आप SAFETY को ऐसे कर सकते हैं। Color and the symbol approximately use can provide information and warning of hazards which are essential to the safety at the work and in some instance may be independent on of language. मतलब ये होता है कि कुछ SYMBOLS को तो कलर के फॉर्म में दिया जाता है, जैसे डेंजर्स को आप रेड कलर का फॉर्म देते हो, मूव करने के लिए ग्रीन देते हो, तो ये सारी चीज़ें आपको कलर के फॉर्म में दिखा रही है ताकि अगर कोई डिफरेंट लैंग्वेज का भी आपके सिटी में है तो वो भी इस चीज़ को समझ सके। तो ये बात हुई कुछ साइन और SYMBOLS होते क्या है। Now move to the point colour, जैसा कि मैंने आपको बताया है। तो अगर मैं रेड कलर की बात करूं दोस्तों, तो आप फायर, डेंजर या स्टॉप के लिए हम रेड कलर का यूज करते हैं। ऑरेंज कलर मतलब होता है दोस्तों WARNING के लिए, याद रखिएगा ये तमाम प्रकार के आपके SYMBOLS आएंगे, कलर आएंगे, राइट। येलो, येलो कलर होता है दोस्तों कॉशंस का, जी हाँ, ध्यान रखना, प्रिकॉशन रखना। अब ग्रीन कलर होता है SAFETY का, कि आप यहाँ पे सेफ हैं, राइट। और ब्लू कलर होता है नोटिस का, अगर हमें कोई चीज़ नोटिस देनी है तो ब्लू कलर के देनी है। अब यहाँ पे डिफरेंट प्रकार के हैंगओवर्स देख सकते हैं, जैसे कॉशन हो गया, WARNING हो गया, डेंजर हो गया, SAFETY फर्स्ट हो गया, थिंक हो गया, नोटिस हो गया और इमरजेंसी हो गया। तो ये कुछ प्रकार के आपके क्या है Safety sign हेल्डर्स लगे हुए हैं, होल्डर्स लगे हुए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आप दोस्तों ये आप महसूस करिए या आप ये जानिए या कहीं पे लिख लीजिए ये चीज़ कि डिफरेंट डिफरेंट कलर्स जो होते हैं वो आपको SAFETY के बारे में कैसी गाइडलाइन दे रहे हैं। अगर आप रोड, ट्रैफिक रोड की बात करो तो वहाँ पे भी आपको तीन डिफरेंट कलर दिखाई देता है, रेड, येलो और ग्रीन और ऑरेंज भी दिखता है। तो दोस्तों ये प्रकार की तो आपके कुछ कलर के अकॉर्डिंग हो गया। अब नेक्स्ट फर्दर बात करें तो दोस्तों आ जाता है type of safety sign and symbol. Safety type और SYMBOLS के कितने टाइप होते हैं, मतलब SAFETY के लिए कितने टाइप का हम साइन बनाते हैं। पहला है प्रोविजन साइन, दूसरा है MANDATORY sign, PROHIBITIVE, prohibition sign, mandatory sign, तीसरा है दोस्तों WARNING साइन। जी हाँ, फोर्थ नंबर पे आता है information about safe condition sign, right. और फिफ्थ नंबर पे आता है फायर Safety sign. लास्ट में आता है सेफली, सेफ्टी लेबल्स, ठीक है, ये भी एक तरीके का साइन है। मतलब प्रोहिबिशन, प्रोहिबिशन मतलब होता है कि हम कोई चीज को प्रोहिबिट करना है। MANDATORY मतलब एक पक्का फिक्स्ड है कि ये चीज तो फॉलो करनी ही करनी है। इसी प्रकार से नंबर ऑफ प्रकार जो आपको दिख रहे हैं सामने छह प्रकार, ये सारे कुछ ना कुछ अपने अंदर कुछ ना कुछ हासिल करके बैठे हुए हैं, तो वही हमें समझना है इसमें, राइट। तो चलिए वन बाय वन हम पढ़ते हैं। प्रो-, प्रोहिबिशन साइन क्या होता है? The prohibition sign means a safety sign, एक ऐसा Safety sign है जो प्रोहिबिटिंग बिहेवियर शो करता है, likely to cause a risk to death और SAFETY. मतलब अगर ये साइन आपको कहीं दिख रहा है तो आप अपनी हेल्थ को लेके बहुत रिस्क में हो, तो आपको एक SAFETY के लिए उससे दूर होना है, right. Prohibition safety sign generally use black safety symbol, उसको हम ब्लैक कलर से दिखाते हैं in a red circle. Red circle होता है और बीच में कुछ ना कुछ ब्लैक होगा, विथ अ डायगोनल क्रॉस किया जाएगा उसको। अब आप देख सकते हैं they are red in colour, मतलब जो प्रोहिबिशन साइन होगा उसको हम बेसिकली रेड कलर से शो करते हैं। आप यहाँ पे देखिए एक डायग्राम मैंने बनाया है, उसमें क्या है, बीच में मोबाइल का SYMBOL है और उसको सर्कल किया रेड से और रेड कलर के डायगोनल से इसको क्रॉस किया गया। लिखा है do not use mobile phone, मतलब यहाँ पे मोबाइल फोन यूज करना मना है, प्रोहिबिटेड है। सिमिलरली नीचे देखिए लिखा हुआ है do not entry authorise person only, do no entry only authorise person का, तो ये SYMBOL उसके लिए भी है। तो ये बात हुई थी प्रोहिबिशन साइन के बारे में। अब मैं आपके सामने कुछ और एग्जाम्पल लेके आऊं, ध्यान से देखिए। डू नॉट एंटर, अगर वहां पे क्रॉस लगा तो सबके लिए मना है। डू अरे सॉरी नो स्मोकिंग, तो स्मोकिंग का SYMBOL है। नो रग्ड, ऐसे करके नो पेडेस्ट्रियन, पैदल वाला भी नहीं चल सकता। स्विच ऑफ मोबाइल फोन, तो ये क्रॉस लगा हुआ है। नो चिल्ड्रन अलाउड, वो अलाउ है। Do not run, no authorise access, no editing, drinking और smoking, no cycling, no industrial vehicle, no administration with premises, do not, uh, do not use scaffold, no cameras, do not use locker, do not use lift, not drinking water, no swimming, no, uh, radio, no dogs. तो ये सारे कुछ एग्जाम्पल्स हैं दोस्तों, आप इन सबको बारी-बारी से वन बाय वन खुद ही एक बार देख लीजिए ताकि आपके दिमाग में ये सारी चीज़ें फिट हो जाएं, ताकि इन फ्यूचर कभी भी आप अपने बुकों में या कभी भी प्रैक्टिकली कोई चीज़ को देखें तो आप समझ सकें कि हाँ ये कुछ प्रोहिबिशन साइन होता है, ठीक है। तो चलिए now move to the next page दोस्तों, हम बात करते हैं MANDATORY साइन का। तो अभी तक तो आपने प्रोहिबिशन देखा था, अब ये MANDATORY साइन है, मतलब ये तो आपको फॉलो ही करना पड़ेगा, इसके अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं है आपके पास। That is the sign are blue in colour. Prohibition वाला रेड था, ये कलर ब्लू है, right. They give a positive instruction, in other word they tell you what to do rather than what not to do. वो वाला जो प्रोहिबिशन वाला था वो आपको ये बता रहा था कि आपको क्या नहीं करना है, बट MANDATORY साइन बताएगा कि आपको क्या करना है। जैसे रोड में लेफ्ट राइट टर्न होता है वो बताता है, यहाँ पे शार्प अभी यू टर्न आने वाला है, यहाँ साइकिल चलानी है, यहाँ पे हॉर्न देना है, तो ये सब MANDATORY साइन है, राइट। तो चलिए और डिटेल में बात करते हैं। नेक्स्ट आता है WARNING साइन, राइट। अब WARNING साइन क्या है? The warning sign is a type of, yes, it is a type of sign which indicate the potential hazard, obstacle और द कंडीशन रिक्वायरिंग स्पेशल अटेंशन। तो ये स्पेशल अटेंशन के लिए WARNING साइन दिया जाता है। These signs are yellow, इसको क्या येलो कलर से दिया जाता है। MANDATORY वाला ब्लू था, प्रोहिबिशन वाला रेड था, तो WARNING वाला येलो कलर का होता है, याद रखिएगा। They are normally triangular but can be other shape. ये अक्सर ट्रायंगुलर शेप का ही दिया जाता है, इसके अंदर तमाम प्रकार की ड्राइंगें बनी होती है, ठीक है, लेकिन ये ट्रायंगुलर का ही होता है। तो इस तरीके से आप समझ गए कि WARNING साइन क्या होता है, राइट। अब नेक्स्ट मैं आपको साइन बताने जा रहा हूं, उसको ध्यान से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि फायर Safety sign है, राइट। इमेज थोड़ी सी ब्लर हो चुकी है क्योंकि बहुत छोटी छोटी इमेज थी, मैं एक ही पेज पे उसको लाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ध्यान से देखिए फायर Safety sign क्या होता है। फायर SAFETY WARNING साइन है ये एक प्रकार का फायर, फायर एग्जिस्ट साइन है और fire fighting equipments are also covered. इसमें सारी चीजें कवर्ड की गई हैं, ध्यान से देखिए। They require employer to provide safe specific safety sign wherever there is a risk that has not been avoided or controlled by other means, that is engineering control and safe system of work. मतलब यहां पर जितने प्रकार के आपको साइन जो दिख रहा है, एक फायर एक्सटिंग्विशर का साइन है, एक लेफ्ट और राइट का एरो है, तो ये सब आपको दिखा रहा है कि फायर करते फायर लग गई है, कहीं पे आग लग गई है तो वहां पे कैसे क्या बचना है, सीढ़ी का, लेटर का, फोन का। तो ये वो तो फायर का हो गया। नाउ अब बात आती है सेफ्टी लेबल्स की। अब सेफ्टी लेबल्स क्या है दोस्तों, आपको अगर फिगर, फिगर यहाँ पे दिख रही होगी तो लिखा हुआ है ओल्ड फॉर्मेट, वहां पे लिखा हुआ है डेंजर, हाई वोल्टेज, WARNING. तो ये सब अब पुराने हो चुके हैं, नए फॉर्मेट में अब डेंजर को इस SYMBOL का दिखाया जाता है जो आपको दिख रहा है ट्रायंगुलर में, राइट। डेंजर को अब ये जो हाथ का निशान है वहां पे क्रॉस किया हुआ है। तो ये सारे सब क्या है, सेफ्टी लेबल्स हैं। Hazardous communication labels, alert all flammability.
Health effect and reactivity special hazard provide in the variety of the format. मतलब ये हुआ कि जो सेफ्टी लेबल्स होते हैं ये अलग अलग प्रकार के अलग अलग डेंजर्स के लिए, अलग अलग अलर्टनेस के लिए आपको अलग अलग SYMBOL दिया जाता है ताकि आप उसको देख के समझ सकें, अपनी SAFETY को देख सकें। तो दोस्तों इसी प्रकार से ये मैंने पूरा SAFETY का जो साइन एंड SYMBOLS था वो एक पर्टिकुलर छोटे से वीडियो में कवर किया है। तो अगर आपके मन में कहीं पे भी किसी भी कोने में कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ दोस्तों कमेंट ज़रूर करें, कमेंट करके बताएं कि हाँ सर ये चीज़ कैसे क्या हो रहा है, या आपको कोई फर्दर टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो वो भी बताएं। साथ ही साथ अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लगी हो, मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आया तो दोस्तों प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और साथ ही साथ अपने छोटे भाई बहनों को और जो भी आपके कलीग्स हैं ITI ट्रेड में पार्टिसिपेशन कर रहे हैं और रोहिणी इंस्टीट्यूट में हैं तो प्लीज़ दोस्तों उनको उनके बीच में ये वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। तब तक के लिए दोस्तों thank you, take care and bye bye.